आज का मोटिवेशन है, असफलता मुझे तब तक नहीं मिल सकती जब तक मेरी सफलता पाने की इच्छा मजबूत है। साथियों, असफलता में यानी कि एक बहुत बड़ी कहावत है, पंक्ति है, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। असल में यदि आपने खुद से ठान लिया है कि मुझे कोई हरा नहीं सकता तो आपकी सफलता निश्चित है। इसका अर्थ यह है कि सफलता और असफलता केवल स्टेट ऑफ माइंड है। प्रोग्रेस जो आपने रास्ते में अनुभव की है, जो आपने तरक्की जो अपने सफर में महसूस की है, इसकी व्याख्या कर पाना शब्दों में नामुमकिन है। संभव है कि आप में से बहुत से लोगों को किसी एग्जाम के पास होने पर ही सफलता का एहसास होता हो, लेकिन लेटर ऑन जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपने प्रिपरेशन में जो ज्ञान अर्जित किया था वो आपके जीवन में बहुत ज़्यादा जीवन निर्माण करने के अंदर यूज में आया है। यह लेसन धीरे धीरे भले ही समझ में आता हो, लेकिन आपकी दृढ़ इच्छा शक्ति आपको बहुत मजबूती से इस पूरे प्रोग्रेस के अंदर जोड़ करके रखती है। यह है साथियों आज का मोटिवेशन। हम चर्चा करेंगे। जैसा कि आप सभी को मालूम है और मैंने इसके बारे में कल भी अपने क्लास को इन्फॉर्म किया था, हम अपनी ड्यूटी पर लगातार बने हुए हैं। कल भी मैंने अपनी क्लास को इन्फॉर्म किया था कि भारत के पहले CDS, chief of defence staff Bipin Rawat हमारे बीच में नहीं रहे हैं। जो विद्यार्थी कल हमारी क्लासेस में लाइव थे, शाम को ही हमने यह न्यूज़ अपने स्पेशल सेशन के माध्यम से आप लोगों से साझा कर दी थी। हम अपनी तरफ से उन सभी जवानों को, उन सभी सैनिकों को जो कि विपिन रावत जी के साथ हेलीकॉप्टर में थे और उस क्रैश के दौरान मारे गए तेरह सैनिक, उन्हें हम अपनी तरफ से सांत्वना और श्रद्धांजलि और उनको, उनके लिए अपने द्वारा जो भी ईश्वर के श्री चरणों में पहुंचाने के लिए जो भी आवश्यक दुआएं हैं, हम वो सब कर चुके हैं। आप सबसे भी निवेदन है कि उन्हें अपनी यादों में याद रखें और निरंतर अपने प्रगति पथ पर बढ़ते रहें, क्योंकि हर व्यक्ति इस देश के अंदर जब तक अपने कर्म को, चाहे शिक्षक का कर्म है पढ़ाना, विद्यार्थी का कर्म है पढ़ना, डॉक्टर का कर्म है चिकित्सा देना, सबका अपना अपना कर्म है। सैनिकों का आज भी कार्य है कि वो हमारे बॉर्डरों की हिफाजत कर रहे हैं। जब तक इस देश का प्रत्येक नागरिक अपने अपने कर्तव्य पथ पर चलते हुए अपने कार्यों को बखूबी निभाता चलेगा, हमारा देश निरंतर ऐसे ही समृद्धि पूर्वक आगे बढ़ता रहेगा। तो हम आज के सेशन में अपने कार्य को आगे बढ़ाते हैं और अपने सभी विद्यार्थियों को इसके लिए आवाहन करते हैं कि आप अपनी पढ़ाई को और दृढ़तापूर्वक करिए ताकि हमारे देश में ऐसे जाबाजों की कभी कोई कमी ना रहे। ठीक है, आप में से कोई भी विद्यार्थी Unacademy पर मेरे साथ पढ़ के यूपीएससी की तैयारी करना चाहता है तो नौ तारीख से हमारे सब्सक्रिप्शंस की कीमत बढ़ने वाली है।
और यूपीएससी का कॉम्बैट हर संडे को आयोजित किया जाता है। 56 क्वेश्चन 60 मिनट में पूछे जाते हैं। सुबह 11 बजे टेस्ट होता है, कल भी आपका टेस्ट है, जिसमें 4 करोड़ रुपए के आसपास की जो आपको स्कॉलरशिप्स हैं वो दी जाएंगी, जिसमें से एक से लेकर के जो थर्ड रैंक तक के विद्यार्थी हैं उनको एकदम फ्री स्कॉलरशिप यानी कि पूरी तरह से फ्री क्लास उपलब्ध कराई जाएगी। किसी भी मीडियम में आप ये टेस्ट दे सकते हैं, Unacademy की वेबसाइट पर दे सकते हैं, एप्लीकेशन पर दे सकते हैं। इस कॉम्बैट में जरूर पार्टिसिपेट करें। इसके लिए आप मेरा रेफरल कोड यूज करके इसमें आप अभी एनरोल कर सकते हैं। रोजाना होता है ये, मतलब हर रविवार को ये टेस्ट होता है। इसके साथ साथ Unacademy पर चल रही जो डेली टेस्ट सीरीज है आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। आप मेरा रेफरल कोड अंकित टेन यूज करके, जैसे अभियान नाम से एक टेस्ट सीरीज चल रही है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। करंट अफेयर की टेस्ट सीरीज चल रही है, फ्री टेस्ट सीरीज है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री टेस्ट सीरीज ये चल रही हैं। आप Unacademy पर अगर पढ़ते हैं और आपको सब्सक्रिप्शन चाहिए तो आपको जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट के साथ में इजी ईएमआई ऑप्शन उपलब्ध है। अप्रूवल इसका दो घंटे के अंदर हो जाता है। मिनिमम पेपर वर्क के साथ जीरो परसेंट इंटरेस्ट रेट के साथ में आप Unacademy पर अगर चाहें तो सब्सक्रिप्शन परचेज कर सकते हैं। Use my referral code Ankit ten to avail ten percent discount immediately. आप इसके लिए लोन फैसिलिटी का भी उपयोग में ले सकते हैं। हमारे आइकॉनिक प्लान का अगर आप उपयोग करते हैं तो इसमें लाइव मेंटरिंग होती है। मतलब यह है कि आपको टीचर के द्वारा पर्सनल फेस टू फेस देख करके मेंटरिंग की जाती है। स्टडी प्लानर दिया जाता है, प्रॉपर क्वेश्चन आंसर प्रेशर मतलब प्रैक्टिस का भी आपको उपयोग किया जाता है। यदि आप Unacademy पर पढ़ना चाहते हैं तो 12 महीने का जो कोर्स है वो 44,000 रुपीज में आपको दिया जा रहा है, जिसमें आपको प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल सारी की सारी चीजें आप लोगों को यहां पर दी जा रही हैं। यदि आप चाहते हैं आइकॉनिक का कोर्स परचेज करना तो Unacademy पर आपको 67,000 रुपीज में यह कोर्स दिया जा रहा है, है ना। इसके अंतर्गत आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। आप मेंस ऑप्शनल का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। Use my referral code Ankit ten. और यदि आपको कोर्स परचेज करना है तो 9 तारीख से पहले पहले करें तो कोर्स की रेट बढ़ रही है। अगर आप चाहें तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।